Students, I hope you are very well. Now we are continuing chapter 2 basic accounting terms. ठीक है, the next terminology is trade receivables. What is trade receivables? देखिए, इससे पहले मैं आपको कुछ बताती हूँ। देखो, आपका ये कोई आपका ये कोई बिजनेस है, ठीक है। अब कोई भी जो बिजनेस है, सपोज ये क्या है आपकी जेड लिमिटेड कोई बिजनेस है, तो ये जब बिजनेस करता है ना, तो ये दो टर्म में करता है, कैश में भी करता है और क्रेडिट में भी। देखो, कोई भी बिजनेस है वो ज़रूरी नहीं है वो हमें सारी ट्रांजैक्शंस कैश में कैश में ही करे, और ये भी नहीं होता कि वो सारी ट्रांजैक्शंस क्रेडिट में करे। आज के टाइम में 90% बिजनेस क्या होते हैं, क्रेडिट में सेल करते हैं और परचेज करते हैं। इससे क्या होती है, हमारी जो सेल है वो बूस्ट होती है, ठीक है, यानी कि बढ़ती है, ठीक है। तो जो हमारे बिजनेस है वो क्रेडिट में भी सेल करते हैं। देखो, अब क्रेडिट में क्या होता है कि हम जब क्रेडिट में सेल करते हैं ना, तो हमें रिस्क भी होता है कि हम उन्हें, हमें या मतलब उनसे पैसे रिसीव होंगे नहीं होंगे। तो जब हम क्रेडिट में सेल करते हैं, ठीक है, जो भी गुड्स या सर्विसेज, यानी कि जब हम गुड्स क्रेडिट में सेल करते हैं या सर्विसेज क्रेडिट में प्रोवाइड करते हैं, तो वो किस टर्म में आता है, ट्रेड रिसीवेबल्स में, ठीक है। तो हम अब इसे डीपली समझेंगे। बस हमेशा ध्यान रखना कि कोई भी बिजनेस है वो पूरा कैश में भी नहीं होता, ना ही पूरा क्रेडिट में, वो क्या होता है, मिक्सचर में किया जाता है। कोई भी बिजनेस कैश और क्रेडिट दोनों में सेल परचेज की जाती है। देखो, ट्रेड रिसीवेबल क्या होता है, इट इज द अमाउंट, ये वो अमाउंट होता है जो रिसीवेबल होगा for sale of goods and services rendered on credit, यानी कि वो अमाउंट जो हमें रिसीव्ड होगा जब हम गुड्स सेल करेंगे या सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, यानी कि रेंडर्ड करेंगे क्रेडिट पर in ordinary course of business, business को रन करने के लिए। Trade receivable is a sum, trade receivable क्या है, सम है टोटल ऑफ, किसके टोटल का, डेटर्स का और बिल रिसीवेबल्स का। दोनों टर्म में डीपली तो मैं अब समझाऊँगी आपको, थोड़ा थोड़ा मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट इज ट्रेड रिसीवेबल्स क्या होती है, हमारी करंट असेट्स होती है। क्यों? क्योंकि देखो इसमें क्या होता है कि सपोज मैं हूँ, मैं एक बिजनेस हूँ, मैंने किसी को सामान सेल किया, मैंने गुड्स सोल्ड किए, तो अब मुझे उनसे क्या होगा, पैसे रिसीव्ड होंगे। तो जब हमें पैसे रिसीव्ड होते हैं वो उसको हम किस में इंक्लूड करते हैं, ट्रेड रिसीवेबल्स में, ठीक है। तो हम जो ट्रेड रिसीवेबल में दो टर्म को इंक्लूड करते हैं, डेटर्स और बिल रिसीवेबल। फर्स्टली डेटर्स क्या होते हैं, देखो debtor. The term debtor represent those person or firms to whom goods has been sold or services rendered on credit and payment या फिर amount has not been received from them. देखो, डेटर्स वो पर्सन या फर्म हो सकती है जिसको हमने गुड्स सोल्ड किए और सर्विसेज प्रोवाइड रेंडर्ड किए ऑन क्रेडिट पर, और जिनसे अभी अभी हमें अमाउंट रिसीव नहीं हुआ, लेकिन इन फ्यूचर में हमें उनसे अमाउंट रिसीव हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि जेड लिमिटेड है, ये एक बिजनेस है जेड लिमिटेड का, जेड लिमिटेड ने गुड सोल्ड किया है। किसको सोल्ड किया है? सोहन को। Good sold on credit for fifty thousand, यानी कि जेड लिमिटेड ने सोहन को गुड सोल्ड किए हैं फिफ्टी थाउजेंड के। तो यानी कि अब क्या होगा, जेड लिमिटेड सोहन से पैसे लेगा, जब ये गुड्स दे रहा है तो सोहन बदले में इसे क्या देगा, अमाउंट। तो जब तक सोहन जेड लिमिटेड के फिफ्टी थाउजेंड रुपीज नहीं दे देता तो वो बिजनेस का क्या होगा, डेटर। क्यों? क्योंकि हमें सोहन से अभी पैसे रिसीव करने हैं। क्लियर। नेक्स्ट आती है टर्म बिल रिसीवेबल। डेटर और बिल रिसीवेबल में डिफरेंस थोड़ा सा माइनर सा है। देखो बिल रिसीवेबल क्या होती है, एनी टाइप ऑफ बिल, ये किसी भी टाइप का बिल जो अभी तक हमें रिसीव नहीं हुआ है। Bills of exchange accepted by a debtor the amount of which will be received on a specified date. देखो समझना, देखो जब हम क्रेडिट में सेल करते हैं, ठीक है, आपने सपोज दस लोगों को क्रेडिट में सेल की, अब इसमें से कुछ बच्चे ब, कुछ लोग आपके नॉन है, कुछ अननोन है, यानी कि रिलायबल नहीं है, ठीक है, आपको डाउट होता है कि वो हमें अगर हम इन्हें उधार में सामान देंगे तो क्या ये हमें पैसे दे देंगे। तो आपने क्या किया, इनको आपने एक बिल लिख के दे दिया कि आपको इन पे डाउट था कहीं और ये रिलायबल नहीं है, तो आपने इनको क्या कर दिया, बिल लिख के दे दिया, ठीक है, ताकि आपके पैसे डूबे ना। ये जो बिल आपने लिख के दिया वो डेटर ने, यानी कि किसने एक्सेप्ट कर लिया, इसी एग्जांपल को लेंगे, सोहन ने एक्सेप्ट कर लिया। और इस जब हम बिल इशू करते हैं तो ये क्या होता है, एक स्पेसिफाइड डेट का होता है, जैसे टू मंथ्स लेते हैं हम। तो सोहन ने ये बोला कि अभी तो मेरे पास पैसे नहीं है, लेकिन दो महीने बाद मैं आपके पचास हजार रुपये दे दूंगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या किया, बिजनेस ने बिल लिख दिया और इसने वो एक्सेप्ट कर लिया। अब दो महीने बाद अगर सोहन ने ये बिल पे नहीं किया, पैसे नहीं दिए, तो बिजनेस सोहन पर क्लेम भी कर सकता है, लेकिन डेटर्स में ऐसा नहीं होता, डेटर्स में हम क्लेम नहीं कर सकते, ठीक है, लेकिन बिल रिसीवेबल में हम क्लेम कर सकते हैं, ये लीगली होते हैं, ठीक है, जबकि डेटर्स हमारे लीगली नहीं होते। ये क्या होता है कि स्पेसिफाइड डेट के बनाए जाते हैं कि उस डेट पे हमें अमाउंट रिसीव्ड हो जाएगा, ठीक है। बस यही डिफरेंस होता है कि इसमें पैसे डूबने का खतरा होता है डेटर्स में, इसमें पैसे डूबने का खतरा नहीं होता, यानी कि बैड डेप्ट का कोई भी खतरा नहीं होता, ठीक है। अब आता है ट्रेड पेबल। ट्रेड पेबल क्या होता है बच्चे आपके, देखो ट्रेड पेबल हमारी क्या होती है, करंट लाइबिलिटीज होती है, ठीक है, करंट लाइबिलिटीज होती है। जैसे ट्रेड रिसीवेबल होता है ना, ट्रेड रिसीवेबल, ऐसे ही क्या होता है हमारा ट्रेड पेबल। बस ट्रेड पेबल में क्या होता है कि हम इसमें उधार में यानी कि क्रेडिट पे गुड्स और सर्विसेज परचेज करते हैं, यानी कि गुड्स परचेज करते हैं और सर्विसेज को लेते हैं। It is the amount payable for the purchase of goods और services taken in the ordinary course of business, ठीक है। Trade payable is the sum Total of creditor and bills payable, ये वो अमाउंट होता है जब हम गुड्स परचेज करते हैं और सर्विसेज लेते हैं बिजनेस को रन करने के लिए ऑन क्रेडिट। ठीक है, ये सम होता है ट्रेड क्रेडिट्स का और बिल्स पेबल का। तो बिल्स ट्रेड पेबल्स हमारे टू टाइप्स के होते हैं, देखिए इधर क्रेडिटर और बिल्स पेबल। क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स क्या होते हैं? The term creditor represent those persons और firm from whom goods has been purchase और services procured on credit and payment has not been paid to them. Creditors वो होते हैं जिनसे हमने कोई भी पर्सन या फर्म हो सकती है जिनसे हमने उधार में सामान खरीदा या सर्विसेज प्रोवाइड की हैं क्रेडिट में और जिनको अभी तक हमने कोई पेमेंट नहीं की। ठीक है, लेकिन इन फ्यूचर में हम करेंगे। तो यहाँ पे ध्यान से देखना, एबीसी लिमिटेड है, कोई बिजनेस है, हमने यानी कि मैंने उनसे दस हजार रुपये का सामान क्रेडिट में खरीदा है, तो यानी कि अब मुझे उनकी क्या करनी पड़ेगी, दस हजार रुपये की पेमेंट करनी पड़ेगी। That is called creditor. Creditor means वो बन, वो लोग जो जिन्हें पेमेंट करनी पड़ेगी, जिन्होंने उधार में सामान खरीदा है। तो मैंने इस एबीसी लिमिटेड से खरीदा तो मुझे इन्हें की पेमेंट करनी पड़ेगी, तो मैं एबीसी लिमिटेड के लिए क्या हूँ, क्रेडिटर हूँ। ठीक है, और जब तक क्रेडिटर रहूँगी जब तक मैं इनकी पेमेंट नहीं कर देती। इसके बाद आता है बिल्स पेबल। बिल्स पेबल क्या होता है, ये भी इसी तरीके से होते हैं बिल्स पेबल कि मैंने एक बिल एक्सेप्ट कर लिया कि मेरे पास अभी पैसे नहीं है, लेकिन मैं तीन महीने बाद मैं आपके पैसे यानी कि दस हजार रुपये पे कर दूंगा। तो यानी कि ये क्या हो गया, मैं इसमें बाउंड हो गई। ठीक है, ये क्या हो गया, मैंने बिल लिख दिया कि मैं तीन महीने बाद आपके पैसे पे कर दूंगी और एक स्पेसिफाइड डेट पर यानी कि एक पर्टिकुलर डेट पर मैं आपके पैसे रिटर्न कर दूंगी। रिटर्न मतलब पेमेंट कर दूंगी। तो मैंने क्या किया, bill of exchange accepted by the person, ये उस पर्सन के द्वारा एक्सेप्ट किया जाता है जिससे जो पेमेंट करेगा एक पर्टिकुलर यानी कि स्पेसिफाइड डेट पे। I hope आपको ये वीडियो समझ में आए हो।